कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब निफ्टी लोईस्ट प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किए 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का return दिया दोनों stocks ने कितने परसंटेज का return दिया विनर है विनर है एक मिनिट के लिए हम ये भी सोचना चाहिए कि दोनों stocks ने जैसा return पिछले साथ सालों में दिया है वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक return दे तो उनकी value कहां पहुँचेगी तक्यू तक्यू